Hello everyone and welcome back. I hope आप लोगों की तैयारी अच्छी चल रही होगी। मैं हूं साक्षी और आज मैं लेकर आई हूं एक और MCQ series for KVS PGT biotechnology students. Video start करने से पहले मैं आपको बता दूं, प्रीवियस ईयर पेपर ऑलरेडी मेरे चैनल पर अपलोडेड है। अगर आपने नहीं देखा है तो आप लोग जाकर देख सकते हो और ऐसी बहुत सारी एमसीक्यू सीरीज भी मेरे चैनल पर अपलोडेड है, आप लोग देख सकते हो, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेंगी। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लेना ताकि कोई भी न्यू वीडियो आती है तो वह आप तक पहुँच सके। शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, चूज द मिसमैच पेयर। आप लोगों को पेयर्स दिए हुए हैं, इनमें से आपको मिसमैच चूज करना है, यानी कि जो गलत मैच है। पहला मैच है टायरोसिन फिनाइल ग्रुप। क्या टायरोसिन में फिनाइल ग्रुप प्रेजेंट होता है? आर्जिनिन ग्वानिडिनो ग्रुप, क्या आर्जिनिन में ग्वानिडिनो ग्रुप प्रेजेंट होता है? Histidine imidazole group, cysteine imino group. तो एक एक करके पहले हम इन अमीनो एसिड्स के स्ट्रक्चर्स को देख लेते हैं। तो अगर मैं टायरोसिन के स्ट्रक्चर की बात करूं तो टायरोसिन का कुछ ऐसा स्ट्रक्चर होता है। तो ये है टायरोसिन का स्ट्रक्चर और आप लोग टायरोसिन में देख सकते हो कि फिनोल ग्रुप प्रेजेंट है, एक फिनोल रिंग टायरोसिन में प्रेजेंट होती है। तो आपका पहला मैच जो है वो एकदम सही है। फिर अगर हम बात करें आर्जिनिन के स्ट्रक्चर की, तो ये आ गया आपका आर्जिनिन का स्ट्रक्चर। आर्जिनिन जो है ये सबसे ज़्यादा अल्कलीन अमीनो एसिड होता है और ये आप लोग देख सकते हो कि इसमें ग्वानिडिनो ग्रुप जो है वो प्रेजेंट है। तो बी ऑप्शन भी आपका एकदम करेक्ट है। अब अगर हम बात करें इस हिस्टिडीन के स्ट्रक्चर के बारे में, तो हिस्टिडीन का कुछ ऐसा स्ट्रक्चर होता है और हिस्टिडीन में आप लोग देख सकते हो ये इमिडाजोल ग्रुप जो है वो प्रेजेंट है। तो आपकी सी स्टेटमेंट भी एकदम करेक्ट हो गई। तो यहाँ पे आपका मिसमैच है डी, दैट इज सिस्टीन, जिसमें कि इमीनो ग्रुप एब्सेंट होता है। तो अगर मैं सिस्टीन के स्ट्रक्चर की बात करूं तो सिस्टीन का स्ट्रक्चर ऐसा होता है। सिस्टीन जो है ये सल्फर कंटेनिंग अमीनो एसिड है, आप देख सकते हो यहाँ पे सल्फर प्रेजेंट है, लेकिन यहाँ पर कोई इमीनो ग्रुप प्रेजेंट नहीं है। तो फिर इमीनो ग्रुप कौन से अमीनो एसिड में प्रेजेंट होता है? तो अमीनो इमीनो ग्रुप जो है ये हमें प्रोलिन के केस में देखने को मिलता है। अगर आप प्रोलिन का स्ट्रक्चर देखोगे तो प्रोलिन का कुछ ऐसा स्ट्रक्चर होता है और ये जो ग्रुप आप लोग देख रहे हो इसे हम कहते हैं इमीनो ग्रुप, जो कि एक फॉल्स रिंग लाइक अपीयरेंस देता है। तो इमीनो ग्रुप जो है ये प्रेजेंट होता है प्रोलिन के केस में। आगे आपसे पूछा है the rate of migration of protein in an SDS polyacrylamide gel is not influenced by. तो SDS polyacrylamide जेल में हम एक डिटर्जेंट का यूज करते हैं जिसका नाम है सोडियम डोडिसाइल सल्फेट। ये जो सोडियम डोडिसाइल सल्फेट है ये डाइसल्फाइड बॉन्ड्स को तोड़ता है प्रोटीन्स के बीच में और साथ ही साथ जितने भी अमीनो एसिड्स होते हैं ये उनको नेगेटिव चार्ज जो है प्रोवाइड करता है। जब हम इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करते हैं।
इलेक्ट्रोफोरेसिस के दौरान तो सभी अमीनो एसिड्स क्या करते हैं, पॉजिटिव चार्ज की तरफ मूव करते हैं। आपसे पूछा है कि इनमें से कौन सा फैक्टर है जो rate of migration of proteins को इन्फ्लुएंस नहीं करता। सबसे पहले हम बात करेंगे साइज ऑफ प्रोटीन की। तो साइज ऑफ प्रोटीन बिल्कुल करता है। जो छोटे साइज के प्रोटीन्स होते हैं वो फास्टर रेट पर मूव करते हैं और जो लार्जर प्रोटीन्स होते हैं वो लार्जर अमीनो एसिड्स होते हैं वो स्लो रेट पे मूव करते हैं। फिर बात आती है चार्ज ऑफ प्रोटीन की। तो चार्ज, जो प्रोटीन का जो चार्ज है वो बिल्कुल भी इन्फ्लुएंस नहीं करता। सोडियम डोडेसाइल सल्फेट की वजह से नेगेटिव चार्ज आता है जिसकी वजह से सभी अमीनो एसिड जो है पॉजिटिव चार्ज के ऊपर मूव करते हैं, लेकिन जो प्रोटीन का अपना चार्ज होता है वो इन्फ्लुएंस नहीं करता है रेट ऑफ माइग्रेशन को। फिर है पोर साइज, पोर साइज भी करता है। अगर पोर साइज स्मॉल होगा तो माइग्रेशन स्लो होगी, अगर पोर साइज लार्ज होगा तो माइग्रेशन फास्ट होगी। फिर है strength of electric field, electric field की जो स्ट्रेंथ है वो भी डेफिनेटली इन्फ्लुएंस करती है। तो यहाँ पे आपका जो बी ऑप्शन है वो करेक्ट है। आगे आपसे पूछा है which of the following electrophoretic procedures does not depend on the charge of the protein. इनमें से कौन सा इलेक्ट्रोफोरेटिक प्रोसीजर है जो प्रोटीन के चार्ज के ऊपर डिपेंड नहीं करता। अभी हमने पढ़ा, देख लेते हैं ऑप्शंस। मूविंग बाउंड्री इलेक्ट्रोफोरेसिस ये नहीं होगा, जोन इलेक्ट्रोफोरेसिस ये भी नहीं होगा। इन दोनों में प्रोटीन का जो चार्ज होता है वो जरूरी होता है। फिर है polyacrylamide gel electrophoresis and SDS, बिल्कुल अभी हमने ये पिछले क्वेश्चन में डिस्क्राइब किया है। आइसोइलेक्ट्रिक फोकसिंग में भी चार्ज बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो आप सी ऑप्शन के साथ जाओगे। आगे बोला है a person with Klinefelter syndrome is considered as, ऐसा इंसान जिसको क्लिनेफिल्टर सिंड्रोम है उसे हम क्या कंसीडर करेंगे, मोनोसोमिक, ट्रिप्लॉइड, ट्राइजोमिक या फिर डिलीशन हेटेरोजाइगोट। तो डिलीशन यहाँ पर नहीं होती है, डिलीशन के बजाय यहाँ पर एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम प्रेजेंट होता है। मोनोसोमिक भी नहीं कहेंगे, ट्रिप्लॉइड भी नहीं कहेंगे, क्योंकि ट्रिप्लॉइड का मतलब होता है एक पूरा का पूरा जीनोम का जो सेट है वो एडिशनल हो। जैसे ह्यूमन बींग्स के केस में 23 पेयर्स होते हैं तो टोटल क्रोमोसोम्स 46 होते हैं, तो 46 की बजाय 46 प्लस 23 अगर यहाँ पर हो जाता है, यानी कि 69 अगर यहाँ पर क्रोमोसोम्स हो जाए हो जाते हैं तो इसे हम ट्रिप्लॉइड कहेंगे। तो हमारा जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ट्राइजोमिक, क्योंकि क्लिनेफिल्टर सिंड्रोम के केस में क्या होता है, एक एडिशनल एक्स क्रोमोसोम प्रेजेंट होता है। अगर मेल है तो मेल के अंदर एक्स एक्स वाई प्रेजेंट होगा और अगर फीमेल है तो एक्स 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 प्रेजेंट होगा। तो ये कंडीशन होती है क्लिनेफिल्टर सिंड्रोम में। अगले क्वेश्चन में पूछा है isotopes used for proving semi conservative replication of DNA are. Semi conservative mode of replication को डिस्कवर करने के लिए जो आइसोटोप्स यूज किए गए थे वो कौन से थे? N fourteen P thirty one, N fourteen N fifteen, N fourteen C fourteen या फिर C fourteen and P thirty one. तो जो सेमी कंजर्वेटिव रेप्लिकेशन है इसे मिजलसन और स्टॉल ने डिस्कवर किया था और इन्होंने जो आइसोटोप्स यूज किए थे वो थे N fourteen and N fifteen. तो आपका बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा।
फिर आगे बोला है in prokaryotes the lagging proteins are removed by. Prokaryotes में जब रेप्लिकेशन होती है तो जो लैगिंग प्रोटीन्स होते हैं उनको कौन रिमूव करता है? Three prime to five prime exonuclease, DNA ligase, DNA polymerase one या फिर डीएनए पॉलीमरेज थ्री। तो जो डीएनए पॉलीमरेज वन है, अगर मैं इसके फंक्शंस की बात करूं तो इसका काम होता है डीएनए रिपेयर में, गैप फिलिंग में, और यही लैगिंग प्रोटीन्स के रिमूवल में भी हेल्प करता है। तो आपका सी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा। फिर बोला है how does the DNA of a circular E coli chromosome replicates. E coli का जो डीएनए होता है हमें पता है सर्कुलर होता है। आपसे पूछा है कि जो ई कोलाई का सर्कुलर डीएनए होता है उसका रेप्लिकेशन कैसे होता है, यूनिडायरेक्शनल, बाई डायरेक्शनल, मल्टी डायरेक्शनल या फिर all of these are true. तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है बाई डायरेक्शनल, क्योंकि यहाँ पर ये, यहाँ पर ओरिजिन ऑफ साइट अगर है तो जो रेप्लिकेशन है वो दोनों डायरेक्शन में मूव करती है और ऑपोजिट डायरेक्शन में जो है दोनों स्ट्रैंड्स की सिंथेसिस यहाँ से होती है। तो बाई डायरेक्शनल आपका करेक्ट ऑप्शन है। फिर पूछा है ट्रांसपोजॉन्स। सो ट्रांसपोजॉन से रिलेटेड आपको चार यहाँ पर स्टेटमेंट्स दी हैं, आपको करेक्ट स्टेटमेंट चूज करनी है। Insert into into DNA by homologous recombination, ये होमोलोगस रिकॉम्बिनेशन के थ्रू डीएनए में इंसर्ट किए जाते हैं, बिल्कुल गलत है। होमोलोगस रिकॉम्बिनेशन में क्या होता है, मान लो ये सिस्टर क्रोमैटिड्स हैं तो जो नॉन सिस्टर क्रोमैटिड्स होती हैं उनके बीच में रिकॉम्बिनेशन का प्रोसेस होता है, इसे हम कहते हैं होमोलोगस रिकॉम्बिनेशन। यहाँ पे ट्रांसपोजॉन्स का कोई रोल नहीं होता। Can not be transferred by phage mediated transduction, यानी हम फाज मीडिएटेड ट्रांसडक्शन से ट्रांसफर नहीं कर सकते, ये भी एकदम गलत स्टेटमेंट है, कर सकते हैं हम ऐसा। Can insert into plasmids but not the bacterial chromosome, ये प्लाज्मिड्स में इंसर्ट हो सकते हैं लेकिन बैक्टीरियल क्रोमोसोम में नहीं हो सकते, ऐसा नहीं होता, ये किसी भी जीनोम में हो सकते हैं। Contain the equivalent of I S element, I S element का मतलब होता है इंसर्शन सीक्वेंस एलिमेंट। तो जो इंसर्शन सीक्वेंस एलिमेंट होता है ये एक शॉर्ट डीएनए सीक्वेंस होता है जो कि ट्रांसपोजेबल एलिमेंट्स की तरह एक्ट करता है। तो आपका जो डी ऑप्शन है वो यहाँ पर करेक्ट होगा। ये तो ट्रांसपोजॉन्स होते हैं, इनको हम जंपिंग जीन्स के नाम से जानते हैं। जंपिंग जीन्स के नाम से इसलिए जानते हैं क्योंकि ये एक जगह से दूसरी जगह पर मूव कर सकते हैं। ये डीएनए के ऊपर एक जगह से, मान लो ये यहाँ पर प्रेजेंट है तो ये यहाँ से मूव करके यहाँ पर जा सकते हैं, इन्हें हम इंसर्शन सीक्वेंस एलिमेंट भी बोलते हैं। आगे है non coding DNA in eukaryote cells may include, इनमें से कौन सा जो ऑप्शन है वो नॉन कोडिंग डीएनए को डिनोट करता है। इंट्रॉन्स, ऑब्वियसली हमें पता है डीएनए में एक्सॉन्स और इंट्रॉन्स दो तरह के सीक्वेंस प्रेजेंट होते हैं। जो एक्सॉन्स होते हैं वो कोडिंग जीन्स होते हैं, यानी कि वो एमआरएनए और प्रोटीन्स के सिंथेसिस में जाते हैं, लेकिन जो इंट्रॉन्स होते हैं ये नॉन कोडिंग रीजन्स होते हैं, इन्हें हम जंक डीएनए भी बोलते हैं क्योंकि ये एमआरएनए में ट्रांसक्रिप्ट नहीं होते, इनसे प्रोटीन्स की सिंथेसिस नहीं होती। फिर है स्यूडो जीन्स। जो स्यूडो जीन्स होते हैं ये कोडिंग जीन्स के ही जैसे होते हैं, यानी कि इनका जो सीक्वेंस होता है वो कोडिंग जीन्स के जैसा ही होता है, लेकिन ये नॉन कोडिंग होते हैं नेचर में। तो ये भी आपका करेक्ट ऑप्शन है। फिर है स्पेसर डीएनए, तो स्पेसर डीएनए जो है ये भी नॉन कोडिंग होता है। तो all of these are correct.
आगे पूछा है mitochondrial DNA is replicated from, mitochondrial DNA का रेप्लिकेशन कहाँ से होता है? A single origin site bidirectionally, एक ही ओरिजिन साइट से, जैसे हमने बैक्टीरिया के केस में देखा एक ही ओरिजिन साइट से दोनों डायरेक्शन में रेप्लिकेशन होती है, तो ऐसा माइटोकॉन्ड्रिया के केस में नहीं होता। दूसरा ऑप्शन है टू डिफरेंट ओरिजिन साइट्स, ये एकदम सही बात है, दो डिफरेंट ओरिजिन साइट से होता है इन द सेम डायरेक्शन, ये बात गलत है, तो ये ऑप्शन भी आपका गलत होगा। फिर है टू डिफरेंट ओरिजिन साइट्स, दो डिफरेंट ओरिजिन साइट से होता है, एट डिफरेंट टाइम्स, अलग अलग टाइम पर होता है और ऑपोजिट डायरेक्शन में होता है, तो ये बात एकदम सही है, सी ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। मैनी साइड से नहीं होता बाय डायरेक्शनली, ये भी गलत है। तो माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए रेप्लिकेशन की अगर मैं बात करूं, यहाँ पर एक स्पेशल टाइप ऑफ पॉलीमरेज जो है वो इन्वॉल्व होता है जिसका नाम होता है ट्विंकल। तो ये आपको याद रखना है कि डायरेक्टली आपके पेपर में पूछा भी जा सकता है कि माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए में कौन सा डीएनए पॉलीमरेज इन्वॉल्व होता है, तो ट्विंकल नाम का डीएनए पॉलीमरेज यहाँ पर इन्वॉल्व होता है। माइटो जो माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए होता है वो सर्कुलर होता है, आउटर स्टैंड को हम कहते हैं लाइट स्टैंड, इसे एल से डिनोट करते हैं, और इनर स्टैंड को हम कहते हैं एच स्टैंड और इसे हैवी स्टैंड बोलते हैं। दोनों स्टैंड्स के ऊपर अलग अलग ओरिजिन साइट्स प्रेजेंट होती है। मान लेते हैं लाइट स्टैंड का ओरिजिन साइट जो है वो यहाँ पर है, तो हैवी स्टैंड का जो ओरिजिन साइट होगा वो उससे थोड़ा सा आगे होगा, लेकिन जो डीएनए पॉलीमरेज है वो यहाँ पर एक ही होगा। तो डीएनए पॉलीमरेज पहले लाइट स्टैंड पर सिंथेसिस शुरू करेगा, लेकिन जो हैवी स्टैंड पर सिंथेसिस है वो तब शुरू होगी जब डीएनए पॉलीमरेज यहाँ से मूव करता हुआ आगे पहुंचेगा। जब तक डीएनए पॉलीमरेज हैवी स्ट्रैंड तक पहुंचता, लाइट स्ट्रैंड के कुछ न्यूक्लियोटाइड्स की सिंथेसिस ऑलरेडी हो गई होती है, इसलिए यहाँ पर लिखा है एट डिफरेंट टाइम्स। और यहाँ पर क्या होता है, एक इस तरह का स्ट्रक्चर फॉर्म होता है, और ये जो स्ट्रक्चर है इसे हम कहते हैं डी लूप स्ट्रक्चर। तो अगर आपसे पेपर में पूछा जाए कि डी लूप स्ट्रक्चर कहाँ पे फॉर्म होता है, तो आपको याद रखना है माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए सिंथेसिस में इसका फॉर्मेशन होता है। आगे पूछा है satellite DNA consists of, satellite DNA में क्या प्रेजेंट होता है? Extra chromosomal DNA, short repetitive nucleotide sequences, ribosomal RNA genes या फिर सिंगल जीन रीजन्स। तो सैटेलाइट डीएनए जो होता है वो शॉर्ट रेपिटेटिव न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंसेस से बना होता है। यहाँ पर रिपीटेड न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंसेस प्रेजेंट है। मान लेते हैं अगर ये सीक्वेंस है तो ये सीक्वेंस रिपीट होता रहता है, इस तरीके से रिपीटेड सीक्वेंस जो है वो सैटेलाइट रीजन पर प्रेजेंट होते हैं। तो बी ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट होगा। अगले क्वेश्चन में पूछा है which of the following enzyme does not require a primer. इनमें से कौन सा एंजाइम है जिसे प्राइमर की जरूरत नहीं होती है सिंथेसिस शुरू करने के लिए? आरएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज, ये गलत ऑप्शन है। डीएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज, ये भी गलत है। डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज, ये आपका करेक्ट ऑप्शन है। डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज, जहां पे डीएनए से किसकी सिंथेसिस होती है, एमआरएनए की सिंथेसिस होती है, यहाँ पर हमें प्राइमर की रिक्वायरमेंट नहीं होती, तो ये आपका करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट टैक डीएनए पॉलीमरेज भी गलत है। टैक डीएनए पॉलीमरेज का यूज कहाँ होता है? इसका यूज किया जाता है पीसीआर में, यानी कि पॉलीमरेज चेन रिएक्शन में।
ये एक थर्मोस्टेबल पॉलीमरेज, यानी कि इस पे हाई टेम्परेचर का कोई खास इफेक्ट नहीं होता। इसको टैक पॉलीमरेज क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसको कहाँ से ऑब्टेन किया है? थर्मस एक्वाटिकस नाम के माइक्रो ऑर्गेनिज्म से। ये भी आपको याद रखना है। और ये भी याद रखना है इसका पीसीआर में यूज क्यों किया जाता है, क्योंकि ये टेम्परेचर रेजिस्टेंट होता है। आगे पूछा है Pribnow box is centred at. Pribnow box जो है ये कहाँ पर प्रेजेंट होता है? प्लस टेन पोजीशन पे, माइनस टेन पोजीशन पे, माइनस थर्टी फाइव पोजीशन पे या फिर प्लस थर्टी फाइव पोजीशन पे। जैसे यूक्रियोट्स के केस में टाटा बॉक्स प्रेजेंट होता है, पता नहीं आप लोगों ने सुना है या नहीं सुना है, यूक्रियोट्स के केस में प्रेजेंट होता है टाटा बॉक्स। इसे टाटा बॉक्स इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये एटी रिच सीक्वेंस होता है जो डीएनए के ऊपर प्रेजेंट होता है। ये ट्रांसक्रिप्शन के लिए इनिशिएशन साइट का काम करता है। इसी तरीके से जो प्रोकैरियोट्स का जीनोम होता है उसमें प्रिब्नो बॉक्स प्रेजेंट होता है, और ये जो प्रिब्नो बॉक्स होता है ये प्रेजेंट होता है माइनस टेन पोजिशन पे। इनिशिएशन कॉम्प्लेक्स जहां पर बाइंड होता है उससे टेन बेस पेयर्स पीछे प्रिब्नो बॉक्स प्रेजेंट होता है, जहां से अनवाइंडिंग जो है वो शुरू होती है। तो बी ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट होगा। आगे पूछा है which of the following would not be possible to address using a northern blot. Northern blot जो कि एक ब्लॉटिंग टेक्निक है, आपने सुना होगा नॉर्दर्न ब्लॉट, साउदर्न ब्लॉट नाम की ब्लॉटिंग टेक्निक्स होती हैं। नॉर्दर्न ब्लॉट, ब्लॉट जो है वो किसके लिए यूज नहीं किया जाता? लोकेशन तो तीन तरह की ब्लॉटिंग टेक्निक्स होती हैं, एक होती है नॉर्दर्न ब्लॉटिंग, एक होती है साउदर्न ब्लॉटिंग और एक होती है वेस्टर्न ब्लॉटिंग। अगर मैं बात करूं नॉर्दर्न ब्लॉटिंग की, ये चलाई जाती है आरएनए के लिए। किसी आरएनए मिक्सचर में से अगर हम किसी स्पेसिफिक आरएनए मॉलिक्यूल्स को डिटेक्ट करना चाहते हैं वो हम नॉर्दर्न ब्लॉटिंग से करेंगे। साउदर्न ब्लॉटिंग जो है ये चलाई जाती है डीएनए मॉलिक्यूल्स के लिए। जीन्स की लोकेशन, जीन्स कहाँ पर प्रेजेंट हैं, कौन-कौन से जीन्स प्रेजेंट है, इसके लिए हम साउदर्न ब्लॉटिंग चलाते हैं। और जो वेस्टर्न ब्लॉटिंग है ये चलाई जाती है प्रोटीन्स के लिए। किसी प्रोटीन मिक्सचर में से हमें कोई पर्टिकुलर प्रोटीन के बारे में जानना है तो हम वेस्टर्न ब्लॉट चलाएंगे। तो यहाँ पे पूछा है कि नॉर्दर्न ब्लॉट जो है उसको कौन सी स्टेटमेंट जो है सपोर्ट नहीं करती। Location of restriction sites in a particular gene, spatial expression of particular gene. तो किसी जीन का जो है एक्सप्रेशन क्या होगा? एमआरएनए होगा, राइट। तो ये ऑप्शन आपका करेक्ट है। Temporal expression of a particular gene, again mRNA की बात हो रही है, ये भी करेक्ट है। एमआरएनए साइज ये भी करेक्ट है। ए ऑप्शन आपका इनकरेक्ट है क्योंकि रिस्ट्रिक्शन साइट्स जो होती हैं ये डीएनए के ऊपर प्रेजेंट होती हैं, तो हम डीएनए से रिलेटेड काम नॉर्दर्न ब्लॉट में नहीं करते, तो ए ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। फिर अगले क्वेश्चन में पूछा है which is not a step in southern blotting procedure. कौन सा जो स्टेप है वो सदर्न ब्लॉटिंग के प्रोसीजर में नहीं होता। Ligation of a DNA into vector, DNA को वेक्टर में लाइगेट करना। वेक्टर्स क्या होते हैं? मॉलिक्यूलर व्हीकल्स होते हैं जो डीएनए को एक ऑर्गेनिज्म से दूसरे ऑर्गेनिज्म में ट्रांसफर करने के लिए यूज किए जाते हैं।
Separation of DNA fragments on a gel, DNA fragments को जेल पे सेपरेट करने के लिए ये करेक्ट है। Transfer of DNA fragment to nitrocellulose membrane, ये भी हम सदर्न ब्लॉटिंग में करते हैं। डीएनए फ्रेगमेंट्स को हम नाइट्रोसेलुलोज मेम्ब्रेन के ऊपर ट्रांसफर करते हैं। Hybridization of the membrane with the label probe, तो लेबल प्रोब के साथ भी हम हाइब्रिडाइजेशन करते हैं ताकि हम डीएनए फ्रेगमेंट्स को देख पाएं। तो ए ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि इसे हम सदर्न ब्लॉटिंग प्रोसीजर में यूज नहीं करते, क्योंकि लाइगेशन का यहाँ पे कोई रोल नहीं होता। फिर आपसे पूछा है when haemoglobin is converted from deoxy form to oxy haemoglobin, जब हेमोग्लोबिन डीऑक्सी फॉर्म से ऑक्सी फॉर्म में कन्वर्ट होता है उस टाइम पे क्या होता है, it becomes more acidic and releases proton. उसका नेचर एसिडिक हो जाता है क्योंकि वो प्रोटॉन्स को रिलीज करता है। Carbamino formation is promoted, carbamino का फॉर्मेशन होना शुरू हो जाता है। Binding of BPG is favoured, BPG की बाइंडिंग होती है। Bound nitric oxide is transfer to glutathione, nitric oxide जो है वो ट्रांसफर हो जाती है ग्लूटाथायोन में। तो ये तीनों ऑप्शंस आपके इनकरेक्ट हैं, ए ऑप्शन आपका करेक्ट है। जब डीऑक्सी फॉर्म से हेमोग्लोबिन ऑक्सी हेमोग्लोबिन में कन्वर्ट होता है तो हेमोग्लोबिन में क्या हो रहा है, ऑक्सीजन का एडिशन हो रहा है। जब ऑक्सीजन का एडिशन हो रहा होता है तो साथ ही साथ में एच पॉजिटिव आयंस का वहां से रिलीज हो रहा होता है। जब एच पॉजिटिव आयंस का वहां से रिलीज होता है, यानी कि प्रोटॉन्स का रिलीज होता है, तो जो हेमोग्लोबिन है उसका नेचर हो जाता है एसिडिक। तो जो हमारा ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है वो एसिडिक नेचर का होता है। तो ए ऑप्शन आपका करेक्ट है। फिर पूछा है which of the following is common to both E coli and eukaryotic chromosome. E coli और यूकैरियोटिक क्रोमोसोम यानी कि प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक क्रोमोसोम के बीच में क्या कॉमन होता है। डीएनए जो है वो सर्कुलर होता है? नहीं, यूकैरियोटिक डीएनए सर्कुलर नहीं होता। सिर्फ माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए या क्लोरोप्लास्ट डीएनए की अगर हम बात करें तो वो सर्कुलर हो सकते हैं, लेकिन जो नॉर्मल जीनोम होता है वो लीनियर होता है यूकैरियोट्स का। DNA is negatively supercoiled, DNA is contained in nucleus. तो अगर हम प्रोकैरियोट्स की बात करें तो प्रोकैरियोट्स में जो है ट्रू न्यूक्लियस ही प्रेजेंट नहीं होता, तो ये भी कॉमन फैक्टर नहीं है। DNA is packed into nucleosome, तो ये भी प्रोकैरियोट्स का फीचर नहीं है, तो ये भी कॉमन नहीं हो सकता। तो बी ऑप्शन आपका करेक्ट है। दोनों ही केसेस में जो हमारा डीएनए होता है वो नेगेटिवली सुपर कॉइल्ड होता है। आगे पूछा है DNA helicase in E coli. E coli के अंदर डीएनए हेलिकेस जो है वो क्या करता है, moves in the direction opposite to replication fork. अगर रेप्लिकेशन फॉर्क, फॉर्क इस डायरेक्शन में मूव कर रही है तो हेलिकेस क्या इस डायरेक्शन में मूव करता है? एकदम गलत बात है, ऐसा नहीं होता। जिस डायरेक्शन में रेप्लिकेशन फॉर्क मूव कर रही है उसी डायरेक्शन में हेलिकेस मूव कर रहा है। इस तरह की सिचुएशन होती है ना। ये हमारा डीएनए है, तो इसकी यहाँ से अगर अनवाइंडिंग हो रही है तो रेप्लिकेशन, तो ये जो हेलिकेस एंजाइम है यहाँ पर ये आगे की तरफ मूव करता जा रहा है और डीएनए की अनवाइंडिंग करवाता जा रहा है। अनवाइंडिंग की वजह से रेप्लिकेशन फॉर्क बन रहा है, तो रेप्लिकेशन फॉर्क उसी डायरेक्शन में जाएगा जिस डायरेक्शन में हेलिकेस एंजाइम जा रहा है।
तो यहाँ पे बोला कि हेलिकेस जो है वो रेप्लिकेशन फॉर्क के ऑपोजिट मूव करता है, तो ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। Binds with template of the leading strand, helicase जो है वो लीडिंग स्ट्रैंड की टेम्पलेट के साथ में बाइंड करता है, ऐसा नहीं होता, ये भी गलत ऑप्शन है। Catalyses formation of primer, primer formation को कैटलाइज करता है, बिल्कुल नहीं, इसका काम सिर्फ अनवाइंडिंग करवाना होता है। इज अ हेक्सामेरिक प्रोटीन, ये एक हेक्सामेरिक प्रोटीन है, यानी कि डिफरेंट सब यूनिट से बनी हुई है विद एटीपीएस एक्टिविटी, और इसके पास में एटीपीएस एक्टिविटी है, तो ये एकदम करेक्ट स्टेटमेंट है, क्योंकि डीएनए की जो अनवाइंडिंग होती है ये एनर्जी रिक्वायरिंग प्रोसेस होता है। जो दोनों स्ट्रैंड्स होते हैं उनके बीच में, बेस पेयर्स के बीच में हाइड्रोजन बॉन्ड्स होती हैं, तो उन बॉन्डिंग को तोड़ने के लिए हमें एटीपी का रिक्वायरमेंट होता है, इसलिए उसके पास में एटीपीएस एक्टिविटी होना जरूरी है, और साथ ही साथ ये एक हेक्सामेरिक प्रोटीन होता है, तो सी ऑप्शन आपका करेक्ट है। फिर बोला है in E coli attenuation and anti termination utilises which structure. E coli के अंदर एटीन्यूएशन और एंटी टर्मिनेशन जो है वो किस स्ट्रक्चर को यूटिलाइज करते हैं? Stem loop structure in RNA, stem loop, loop structure in DNA, DNA RNA hybrids, differential protein foldings utilise किए जाते हैं। तो ए इस ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट है। आगे पूछा है when change in the phenotype और जीन एक्सप्रेशन, जब फिनोटाइप या जीन एक्सप्रेशन में चेंजेस आते हैं without changes in the underlying DNA sequence, DNA sequence में चेंजेस आए बिना, दिस फेनोमेना इज कॉल्ड, यानी कि हमें बोला है कि जो जेनेटिक मेकअप है उसमें कोई चेंजेस नहीं आए, जेनेटिक मेकअप में कोई भी चेंजेस नहीं आए हैं, लेकिन जो जीन एक्सप्रेशन है यानी कि जो हमारा फिनोटाइप है उसमें हमें चेंजेस देखने को मिल रहे हैं। इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? नॉर्मली जो है फिनोटाइप कब चेंज होता है? जब जीन्स के अंदर कोई चेंजेस होते हैं, यानी कि अगर कोई म्यूटेशन हो रही है, जीन्स में किसी तरह के चेंजेस हो रहे हैं, तभी जो फिनोटाइप है वो चेंज होगा। लेकिन अगर बिना जेनेटिक मेकअप में कोई चेंजेस हुए, फिनोटाइप बदल रहा है, यानी कि सिर्फ जीन का एक्सप्रेशन बदल, बदल रहा है, जीन सेम ही है, सिर्फ उनका एक्सप्रेशन चेंज हो रहा है, तो इसे हम क्या कहते हैं? म्यूटेशन, यूजेनिक्स, एपिजेनेटिक्स या फिर एपिस्टैसिस। तो इसे हम कहते हैं एपिजेनेटिक्स। जब जेनेटिक मेकअप चेंज है, जब जेनेटिक मेकअप सेम है, यानी कि जीनोटाइप सेम है लेकिन फिनोटाइप में चेंजेस हो रहे हैं। म्यूटेशन क्या होता है? जब जीनोटाइप में कोई चेंजेस आ जाए, कुछ जीन्स का डिलीशन हो जाए, कुछ जीन्स का एडिशन हो जाए या इन्वर्जन हो जाए, कुछ भी हो जाए, कोई भी हमारे जेनेटिक मेकअप में कोई चेंजेस होते हैं तो उसे हम कहते हैं म्यूटेशन। यूजेनिक्स क्या होता है? Eugenics is study of science that deals with enhancing the human race with the help of heredity control. किसी भी इंसान की जो हेरिडिटी है उसे कंट्रोल करके, यानी कि जो जेनेटिक मेकअप है उसे कंट्रोल करके हम कैसे अपकमिंग जनरेशंस में चेंजेस ला सकते हैं, इसकी जो स्टडी होती है उसे हम कहते हैं यूजेनिक्स। एपिस्टासिस क्या होता है? जब किसी एक जीन का एक्सप्रेशन बाकी के जीन्स के एक्सप्रेशन को मॉडिफाई कर सकता है, उसे मास्क कर सकता है, इनहिबिट कर सकता है या सप्रेस करता है, उसे हम कहते हैं एपिस्टासिस। उसकी स्टडी को हम कहते हैं एपिस्टासिस।
फिर आगे बोला है primary and secondary antibody response differs in. जब भी हमारी बॉडी में कोई इन्फेक्शन होता है तो पहले प्राइमरी एंटीबॉडीज रिस्पॉन्ड करती हैं, फिर सेकेंडरी एंटीबॉडीज जो हैं वो रिस्पॉन्ड करती हैं। यानी कि पहले बी सेल्स रिस्पॉन्ड करेंगे, फिर टी सेल्स जो हैं वो रिस्पॉन्ड करेंगे। या फिर हम कह सकते हैं पहले मैक्रोफेजेस, न्यूट्रोफिल्स, ये सब जो है एक्टिवेट हो जाते हैं, जो कि हमारे प्राइमरी जो रिस्पॉन्स होता है हमारी बॉडी का उसको कॉन्स्टिट्यूट करते हैं। उसके बाद सेकेंडरी रिस्पॉन्स जनरेट होता है जो कि टी सेल्स की वजह से होता है। तो इन दोनों में डिफरेंस क्या होता है? The predominant isotype generated, the number of lymphocytes responding to antigen, the predominant isotype generated यानी कि जो आइसोटाइप जनरेट होता है वो डिफरेंट होता है, बिल्कुल डिफरेंट होता है। The number of lymphocytes responding to antigen, lymphocytes का नंबर डिफरेंट होता है, यानी कि प्राइमरी रिस्पॉन्स में जो लिम्फोसाइट्स का नंबर होता है वो कम होता है as compare to secondary response, तो ये भी सही है। The speed at which antibodies appear in the serum, जिस स्पीड से एंटीबॉडीज हमारे सीरम में अपीयर होती हैं वो भी डिफरेंट होता है, क्योंकि क्योंकि जो प्राइमरी एंटीबॉडीज हैं वो पहले आ जाएंगी और सेकेंडरी एंटीबॉडीज जो है वो लेटर ऑन एक्टिवेट होंगी, तो ये भी डिफरेंट है। तो ऑल ऑफ दीज जो है आपका करेक्ट ऑप्शन होगा। फिर आगे बोला है most protection against viral diseases in the body takes place through the activities of. Viral diseases के अगेंस्ट जब भी वायरस की इन्फेक्शन होती है हमारी बॉडी में, तो हमारी बॉडी में कौन से मॉलिक्यूल्स हमें प्रोटेक्ट करते हैं? Penicillin molecules no, antibody molecules no, antigen molecules नहीं। डी ऑप्शन आपका करेक्ट है, दैट इज इंटरफेरॉन मॉलिक्यूल्स। हमेशा याद रखना है जब भी वायरस का इन्फेक्शन होता है तो इंटरफेरॉन मॉलिक्यूल्स जो होते हैं ये हमें प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं। इंटरफेरॉन्स जो हैं ये डायरेक्टली वायरसेस के साथ में एसोसिएटेड हैं, तो ये आपका यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन होगा। फिर आगे बोला है match the antibiotics with its inhibitory mode of action. Antibiotics किस तरीके से इनहिबिटरी एक्शन जो है वो जनरेट करती हैं उनके साथ में आपको मैच करना है। पेनिसिलिन, रिफैम्पिसिन, ट्यूनिकामाइसिन, सल्फानिलामाइड। अगर मैं बात करूं पेनिसिलिन की, तो पेनिसिलिन क्या करती है? प्रोटीन सिंथेसिस को रोकती है, प्रोटीन ग्लाइकोसाइलेशन करवाती है, डीएनए पॉलीमरेज से इसका फंक्शन एसोसिएटेड है, फोलेट बायोसिंथेसिस या फिर पेप्टिडोग्लाइकन सिंथेसिस। तो पेनिसिलिन जो है ये पेप्टिडोग्लाइकन सिंथेसिस को रोकती है, तो ए ऑप्शन आपका यहाँ पर आ जाएगा। फिर है रिम्फ रिफ एम्पिसिन, तो रिफ एम्पिसिन जाएगा डीएनए पॉलीमरेज के साथ, ये डीएनए पॉलीमरेज की एक्टिविटी को रोकती है। फिर है ट्यूनामाइसिन, ट्यूनामाइसिन जाएगा प्रोटीन ग्लाइकोसाइलेशन के साथ में, और डी ऑप्शन सल्फानिल अमाइड जो है ये जाएगा फोलेट बायोसिंथेसिस के साथ में। तो आपका करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा इनमें से? डी ऑप्शन। तो डी ऑप्शन के साथ आप लोग यहाँ पे जाओगे। तो आज के लिए इतना ही। आई होप आप लोगों को ये सेशन हेल्पफुल लगा होगा। इसे अपने फ्रेंड्स के साथ में भी शेयर करना ताकि वो भी यहाँ से हेल्प ले सकें। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना ताकि कोई भी नई वीडियो आए तो वो आप तक ज़रूर पहुंच जाए। मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए prepare well and thank you for watching.